खरगौन जिले के बढ़वा थाना शेतर के अंतरगत पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। इस बार पुलिस ने एक ऐसे गिरोह को पकड़ा जो पैट्रोल पंप पर लूट की घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे थे। हम आपको बता दे कि इस गिरोह ने पहले भी इंदोर के एक पैट्रोल पंप पर दिन दहाडे लूट की घटना को अंजाम दिया था। जिनहें इस बार पुलिस ने घटना को अंजाम देने से पहले धर दबोचा। जबकि इनका एक साती फरार है। इस दोरान पुलिस सधिक् कि रिपोर्ट। पर लूटने की योजना बना रहे थे। और इनको हमारी पुलिस टीम पुलिस अदिक्षक महदेशी सिदार चोधरी के निर्देशन में घटित हुई और इनकी घेराबंदी कर इनको पकड़ा गया। जब इनको घेराबंदी कर पकड़ा गया तो ग्यात हुआ कि इन दोर के जो भौरकवा थाना अंतरगत भुलारा मुस्तार मार्ग पर एक लूट की वारता तुई थी जो बाद में डकीती के रूप में परिणी थुई। उस गटना में इन अरूपियों का हाथ था। अभी हाल में जो पाँच अरूपी थे उनमें से चार को रौंड अप कर लिया ह एक अधेरे का फाइदा उटा कर भागने में सफल हुआ हमारी टीम लगाता लगी हुई है और इसमें सबसे बड़ी हमारी सफलता यह है कि यह हमारे जिले में एक नई संपति संबंदी घटना को कारिक करते हैं उससे पहले पुलिस ने इनको रौंड अप किया चाके वारधाते कर रहे हैं इससे जाहिर है कि आदतान इस तरह के लूट और डगेती करने वाले अरूपी है यह इनमें एक और ओरूफी जो है इस तरह है इसरत वो डवल मर्डर के आप में फरार अरूपी है इसके अलावा इंदोर की ठकेती के आरोप में यह सभी फराड चल रहे हैं इसमें अन्य इंवेस्टिगेशन के दोरान पूसताच में इनके पूरानय अपरादों के बारे में जन करने हैं इसमें फयूम उर्फ फजल उर्फ फयूम शूटर इसको कहते हैं और यह जो है मास्टर माइंड है यह इस पूरे जो टीम है इसको लीड करता है और इसको जो है पूरा नित्रुत करके और यह वारदात करें हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले